दोस्तों, अगर आपको ट्रेडिंग करना है या फिर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है तो इसके लिए आपको एक demat account की जरूरत पड़ती है और आज के टाइम पे Groww एप्लीकेशन से बढ़िया demat account कोई नहीं हो सकता, जहां पर आपको कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज देने की जरूरत नहीं है और Groww एप्लीकेशन को यूज करना भी काफी आसान है। तो दोस्तों, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Groww एप्लीकेशन में अपना demat account open कर सकते हो, वो भी बस पाँच मिनट में। तो अगर आप चाहते हो कि आपका अकाउंट बिना कोई परेशानी के ओपन हो जाए तो इस video को ध्यान से देखें। साथ ही आप स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको यहाँ पर Groww app को डाउनलोड कर लेना है। आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो या मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर रहा हूँ, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। ऐप को ओपन करने के बाद आपको अपनी ईमेल आईडी के साथ साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो कंटिन्यू विद गूगल, इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल में जितनी भी ईमेल आईडीज़ होगी वो सब बता देगा। आपको जो भी ईमेल आईडी से साइन अप करना है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। फिर आपके मोबाइल पर छः डिजिट का ओटीपी आएगा, वो आपको डाल लेना है। उसके बाद आपको चार डिजिट का पिन सेट करना है। आपको ये पिन सेट करते वक्त याद रखना है, क्योंकि जब भी आप Groww app में लॉगिन करोगे ये पिन की आपको ज़रूरत पड़ेगी। फिर से आपको अपना पिन कंफर्म करना है जो आपने पहले डाला था। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ परमिशंस को अलाउ करना है। अलाउ परमिशंस पर क्लिक करना है और फिर आपको सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ये आपके नंबर को एक बार फिर वेरीफाई करने के लिए बोलेगा, जो हमने स्टार्टिंग में नंबर डाला था उस नंबर को। यहाँ पर हमारे फ़ोन में जो भी सिम कार्ड है वो यहाँ पर बता देगा और जिस नंबर को हमने पहले डाला था वो सेम सिम कार्ड हमें यहाँ पर चूज़ कर लेना है। यहाँ पर नीचे सेंड एसएमएस पर क्लिक करना है। अगर आपने जो नंबर पहले साइन अप करने के लिए डाला था वो नंबर अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो यहाँ पर मोबाइल वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर बता रहा है। तो यहाँ पर आप वो सेम सिम कार्ड डाल के वेरीफाई कर सकते हैं, या तो फिर यहाँ पर स्किप फॉर नाउ पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो हम स्किप फॉर नाउ पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ से आपकी केवाईसी की प्रोसेस शुरू हो जाती है। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके पैन कार्ड से इसने डिटेल्स ले ली है। आपको यहाँ पर आपका नाम दिखाएगा। अगर आपका नाम वगैरह सब सही है तो यहाँ पर आप नीचे यस कंफर्म पर क्लिक कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आपके बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर आपको फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे ये तीन ऑप्शंस बताएगा। इनमें से किसी भी एक को आपको चूज़ करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक रुपया पे करना है और एक रुपया पे करने के बाद आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। बट वो जो एक रुपया आपने पे किया है वो तीन दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट में फिर से आ जाएगा। बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर आपको आपका ऑक्यूपेशन पूछेगा कि आप हाउसवाइफ हो, स्टूडेंट हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, बिजनेस करते हो, रिटायर्ड हो, फार्मर हो, जो भी आपका प्रोफेशन है वो आपको चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आपके पेरेंट्स की डिटेल्स डालनी होगी, जैसे कि आपके मम्मी का नाम और पापा का नाम।
फिर आपको यहाँ पर आपकी एनुअल इनकम सिलेक्ट करनी होगी कि आप साल का कितना कमाते हो। एक लाख के नीचे कमाते हो तो आप अप टू एक लाख सिलेक्ट कर सकते हो। एक से पाँच लाख के बीच में कमाते हो तो एक से पाँच लाख सिलेक्ट कर सकते हो। जो भी आपकी साल की जितनी भी इनकम है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि आप सिंगल हो या मैरिड हो। फिर यहाँ पर ये आपका ट्रेडिंग में एक्सपीरियंस पूछेगा कि आपका ट्रेडिंग में कितना एक्सपीरियंस है। अगर आप ट्रेडिंग में नए हो, आपका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, तो यहाँ पर आप नो एक्सपीरियंस चूज़ कर सकते हो, या फिर आपका जो भी ट्रेडिंग में एक्सपीरियंस है एक साल, दो साल, तीन साल, वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। फिर यहाँ पर ये आधार को ओटीपी के थ्रू वेरीफाई करने के लिए बोलेगा। उसके लिए यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है और फिर नीचे कैप्चा डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके आधार के थ्रू जो भी नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल लेना है और फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर ये छः डिजिट का पिन डालने के लिए बोलेगा। अगर आपने डिजी लॉकर में पहले से ही अकाउंट बनाया है तो आपको अपना छः डिजिट का पिन डालना है। अगर आपको अपने डिजी लॉकर का पिन नहीं पता है तो यहाँ पर फॉरगेट पिन भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ परमिशंस को अलाउ करना है। यहाँ पर नीचे अलाउ पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको अपनी सेल्फी खींचनी होगी, तो यहाँ पर आप ओपन कैमरा करके अपनी सेल्फी खींच सकते हो। फिर यहाँ पर आपको अपनी साइन करनी होगी। साइन करने के लिए नीचे यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हो प्रोसीड टू सिग्नेचर, इस पर आपको क्लिक करना है। ये जो ब्लैंक एरिया दिख रहा है इसमें आपको कुछ इस तरीके से जो भी आपकी साइन है यहाँ पर आपको आपकी साइन करनी है और नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर नीचे ऐड नॉमिनी पर क्लिक करना है और नॉमिनी को ऐड करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको नॉमिनी का फुल नेम डालना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे नॉमिनी का रिलेशनशिप चूज़ करना है कि नॉमिनी आपके क्या लगते हैं। फिर यहाँ पर आपको नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ डालनी है और नीचे यहाँ पर नॉमिनी का आइडेंटिटी प्रूफ भी आप डाल सकते हो, आधार कार्ड या पैन कार्ड। अगर आपको नहीं डालना है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। सारी डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर सेव डिटेल्स का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको परसेंटेज देने का पूछेगा। अगर आप एक से ज़्यादा नॉमिनी को ऐड करते हो तो हर एक नॉमिनी को कितना परसेंटेज मिलेगा शेयर का, वो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। यहाँ पर हमने एक ही नॉमिनी चूज़ किया है जिसको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, तो यहाँ पर हम नीचे फिनिश नॉमिनी एडिशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर आपके आधार के थ्रू ई साइन करना है। ई साइन करने के लिए यहाँ पर नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा finish setup with e sign, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिखाएगा। यहाँ पर आपको नीचे साइन नाउ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशंस यहाँ पर टिक करना है और फिर उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जो आपके आधार कार्ड के थ्रू लिंक है, तो वो आपको यहाँ पर डाल लेना है।
त्र्याऐंशी झिरो एक अठ्ठ्याऐंशी.
और फिर यहाँ पर वेरीफाई एंड साइन पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि यू आर ऑल सेट, यानी कि हमारा जो प्रोसेस है केवाईसी का वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। हमारा अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट नहीं हुआ है, हमारा एक्टिवेट 48 घंटे के अंदर अंदर एक्टिवेट हो जाएगा, जिसके बाद हम शेयर्स खरीद सकते हैं या फिर इन्वेस्टिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर तब तक आप लेट्स ग्रो ये है, यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका अकाउंट यहाँ पर देख सकते हो प्रोग्रेस में चला गया है। आपका अकाउंट जैसे ही एक्टिवेट होता है वैसे ही आपको एसएमएस के थ्रू या ईमेल के थ्रू एक मैसेज आएगा, जहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आपका अकाउंट एक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ग्रो एप्लीकेशन में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में।